Welcome back friends, this is Current Affairs Funda. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो क्वेश्चन आपके IBPS PO के मेंस एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं जनरल अवेयरनेस के और करंट अफेयर्स से रिलेटेड, तो उसमें क्या कैसे क्वेश्चंस फॉर्म हुए और आपका जो IBPS CLERK का एग्जामिनेशन आने वाला है या फिर आपका RRB का एग्जामिनेशन आने वाला है, वहाँ पर क्या रिलेशन हो सकता है उन क्वेश्चंस का, तो हम आपको हर एक टॉपिक में डिटेल्ड में यहाँ पर बताएँगे। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो की ओर। अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो इस वीडियो को दोस्तों लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि बैंक का हेडक्वार्टर, तो अभी आप नोट डाउन करके रख लो कि हमें बैंक के हेडक्वार्टर जरूर पढ़ने हैं, क्योंकि बैंक के हेडक्वार्टर से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। कॉर्पोरेशन बैंक का हेडक्वार्टर कहां पर है? यह दोस्तों आपका मैंगलोर में है। सेकेंड क्वेश्चन था, उसमें पूछा गया था कमेटी से रिलेटेड, जो इंपॉर्टेंट कमेटी आती है उनसे आईबीपीएस ने आपका क्वेश्चन पूछा था इंपॉर्टेंट कमेटी से, तो पूछा था रतन बताल जो कमेटी है वो किस लिए सेटअप की गई थी। तो ये दोस्तों डिजिटल पेमेंट्स के लिए सेटअप की गई थी। इन्होंने अपनी रिकमेंडेशन में कहा था कि जो कार्ड का पेमेंट्स है उसको प्रमोट किया जाए, उसको बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया। ऐसा क्यों कहा? क्योंकि आप देखते हैं जब कार्ड से कोई भी पेमेंट होता है तो वो ट्रांसपेरेंट होता है, प्रॉपर उस पर बैट भी लगता है, सारी चीज़ें होती हैं, इसलिए कार्ड के पेमेंट्स जो होते हैं वो ट्रांसपेरेंट होते हैं और कैशलेस ट्रांजेक्शन्स को इन्होंने अवॉइड करने के लिए अपनी कमेटी, इस कमेटी ने रिपोर्ट दी थी। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि first international conference on voter education held where, ये कहां पर हुई थी कॉन्फ्रेंस? देखो तो आपका एक क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस होती है वहां से भी आपसे एक क्वेश्चन पूछ लिया गया था। तो दोस्तों न्यू दिल्ली इंडिया में हुई थी। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें पूछा था रुपीस टेन थाउजेंड की जो करेंसी है, करेंसी के नोट है, वो डीमोनेटाइज्ड हुए थे किस वर्ष में? तो ये दोस्तों 1978 में हुए थे। अब यहां पर एक क्वेश्चन आपसे मैं बताना चाहूंगा कि डीमोनेटाइजेशन से रिलेटेड जब क्वेश्चन आया है तो आप ये मान के चलो कि हमारे पास जो न्यूज है 8 और 9 नवंबर की भी आई थी, अगर पेपर आपका 20 नवंबर को है तब। ओके, तो अभी मैं आपको बता दूं कि जिस मंथ में आपका पेपर होने वाला है उस मंथ से 3 महीने पहले के आप current affairs plus current date तक की अफेयर्स को आप नोट डाउन करके रखें। तो देखो इसमें पूछा था 10,000 के करेंसी नोट जो है उनकी वैल्यू जो थी वो डीमोनेटाइज किस वर्ष में की गई थी, तो ये 1978 में की गई थी। अब आपको समझना होगा डीमोनेटाइज का मतलब बेसिकली क्या होता है। तो देखो डीमोनेटाइज का मतलब होता है कि ऐसी करेंसी जिसको हमने लीगल टेंडर के स्टेटस से हटा दिया हो। ओके, अभी आप इतना समझ लो। तो डीमोनेटाइजेशन क्या होता है? Is the act of stripping a currency units of its status as a legal tender. अब देखो लीगल टेंडर से करेंसी को हटाने का मतलब क्या होता है। अगर मैंने अभी पीएम मोदी जी ने क्या कहा कि जो हजार रुपए की मुद्रा है, ओके, वो आज रात 8 तारीख की रात को 12 बजे के बाद से लीगल टेंडर नहीं रहेगी। इन्होंने ये 8 तारीख को ऐसा स्टेटमेंट दिया था। तो अब आप ये समझो कि जब इन्होंने लीगल टेंडर इसको बता दिया कि अब ये आज रात से लीगल टेंडर नहीं रहेगी, इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं इस करेंसी के बदले में कोई भी वस्तु खरीदता हूं तो वो मुझे वस्तु नहीं दी जाएगी, मतलब इस करेंसी का वर्चस्व जो है वो पूरी तरह से खत्म हो गया। अब इस करेंसी की इस भारत के अंदर, भारतवर्ष के अंदर इस करेंसी की कोई भी वैल्यू नहीं है। यही लीगल टेंडर का मतलब होता है। अब आप देखते हैं कि अभी आप सौ रुपए का नोट मार्केट में चलाने जाते हैं तो ये चल रहा है क्योंकि ये आरबीआई की तरफ से लीगल टेंडर करेंसी है। ओके, तो डीमोनेटाइजेशन का प्रोसेस क्यों किया जाता है? देखो, डीमोनेटाइजेशन का प्रोसेस इसलिए किया जाता है, अगर हमारी इकोनॉमी के अंदर बहुत सारी, मतलब जैसे कहा जाए कि काला धन काइंड ऑफ अगर छुपा रहता है और उसको हमें बाहर निकालना होता है, ओके, तो हम लोग क्या करते हैं, अपनी उस पुरानी करेंसी को बिल्कुल तरह से कोलैप्स कर देते हैं और एक नई करेंसी इशू कर देते हैं। या फिर हम कह सकते हैं कि जब कभी भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हमारी नई करेंसी को इशू करती है तो पुरानी करेंसी जो है वो अपने आप उसका वर्चस्व खत्म हो जाता है। तो demonetisation is necessary whenever there is a change of national currency. जब कभी भी नेशनल करेंसी में चेंज होता है तब भी डीमोनेटाइजेशन किया जाता है। The old unit of currency must be retired and replaced with the new currency unit, ये मतलब होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं, इसमें पूछा गया था इंद्रावती नेशनल पार्क जो है वो कहां पर है। अब ये आपका किससे आता है, स्टैटिक जीके से क्वेश्चन आता है, तो स्टैटिक जीके का एक आपका क्वेश्चन आया था। अब इंद्रावती नेशनल पार्क आपका किस राज्य के अंदर है, ये दोस्तों आपका छत्तीसगढ़ में है। तो आप थोड़ी सी और डिटेल लेना चाहें कि कहां पर है, ये बीजापुर डिस्ट्रिक्ट है छत्तीसगढ़ का, भारतवर्ष के अंदर ये यहां पर है। Okay, Indravati national park. Next question की अगर मैं बात करूं तो आपसे एक क्वेश्चन स्मॉल फाइनेंस बैंक से रिलेटेड पूछा गया था, तो इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल हम समझ लेते हैं। बेसिकली स्मॉल फाइनेंस बैंक का बेसिक मोटो क्या है, मतलब क्यों ये बैंक लॉन्च की जाती है, फाइनेंशियल इंक्लूजन, वित्तीय समावेश को बढ़ाने के लिए। वित्तीय समावेश का बेसिकली फाइनेंशियल इंक्लूजन का मतलब यही होता है कि हर एक पर्सन को बैंकिंग की सर्विसेज से जोड़ना। ओके, तो अभी आपने देखा है जनधन अकाउंट्स ओपन किए गए थे, तो जनधन अकाउंट्स ओपन करने का बेसिक मोटो क्या था कि फाइनेंशियल इंक्लूजन को बढ़ावा देना, वित्तीय समावेश को बढ़ावा देना, कि लोगों, जो लोग हैं वो बैंकिंग से आकर जुड़े। ओके, तो यही बेसिक एम होता है स्मॉल फाइनेंस बैंक को ओपन करने का। तो इसमें ये क्या है कि जो भी डिटेल है वो आप यहाँ से पहले नोट डाउन भी कर सकते हैं और आपसे इस तरह के क्वेश्चंस बनते रहेंगे। तो स्मॉल फाइनेंस बैंक, एमएसएमई क्या है, पेमेंट बैंक क्या है, ऐसे क्वेश्चंस बनेंगे। या बीएसबीडीए अकाउंट क्या है, basic saving bank deposit account, ठीक है, फाइनेंशियल इंक्लूजन, तो इनके ऊपर आप अच्छे से सारे पॉइंट्स नोट डाउन करना स्टार्ट कर सकते हैं। ओके, एक क्वेश्चन आपसे पेमेंट बैंक के ऊपर पूछा गया था, तो मैं आपको बता दूं कि पेमेंट बैंक जो है वो 19 अगस्त 2015 को बेसिकली ये कंसेप्ट आया था। और इसमें क्या हुआ था कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो प्रिंसिपल लाइसेंस है वो 11 एंटिटीज को दिया था, 11 बैंक को पेमेंट बैंक्स का लाइसेंस दिया था। तो ये चीजें आप ऐसे आर्टिकल्स न्यूज़पेपर में अगर आते हैं तो इनको नोट डाउन करते रहा करें।
एक क्वेश्चन आपसे पूछा था, दलाई लामा जो है इनको एक ऑनरी सिटीजनशिप जो है वो कहाँ की दी गई? इटली की तो दी गई, और इटली में किस शहर की? तो ये है मिलान में, ठीक है। Dalai Lama has been given the honorary citizenship of which city of Italy, that is Milan. Okay, एक क्वेश्चन आपसे पूछा था नाटो, बेसिकली मैंने आपको बताया था जितनी भी इंपॉर्टेंट समिट्स हैं जैसे जी सेवन, जी एट, ठीक है, ब्रिक्स समिट्स और नाटो। अब यहाँ पर नाटो से क्वेश्चन पूछ लिया था। नाटो बेसिकली है क्या? ये एक नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है, also called as the North Atlantic Alliances is a intergovernmental military alliance, मतलब कि एक तरह की सेनाओं का समूह है ये, ठीक है। नाटो की अपनी खुद की एक आर्मी भी है और based on the North Atlantic Treaty which was signed in चार फोर्थ ऑफ अप्रैल 1949, चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को ये ट्रीटी साइंड हुई थी। और इसका अभी जो सबमिट हुई है 2017 की, इसका वेन्यू कहाँ पर था? तो ये था बेल्जियम ब्रुसेल्स, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस आपसे आने वाले एग्जाम्स में भी पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि भवानी सागर डैम जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों भवानी सागर डैम जो है वो तमिलनाडु में है। अब अगर बात की जाए इसकी थोड़ा और अंदर जाके, तो ये किस नदी पर है ये भी आपसे क्वेश्चन कभी-कभी पूछ सकता है। तो भवानी सागर डैम, इसको हम लोअर भवानी डैम भी कहते हैं। ये दोस्तों इरोड डिस्ट्रिक्ट में है, तमिलनाडु का एक डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है इरोड, वहां पर है ये। और this dam is constructed on the Bhavani river, ये भवानी नदी पर बनाया गया है, ओके। और ये it is one of the world's largest earthen dam, okay. Next question की ओर मूव करते हैं। इसमें ये देखो हाइमा से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया था, बहुत हाईलाइटेड न्यूज थी, और ये भी चाइना में एक तरह का बोलते नहीं कि चक्रवात काइंड ऑफ आया था, ओके। तो इसका नाम था हाइमा और ये गुआंगडोंग में आया था, गुआंगडोंग प्रोविंस में। तो ये कहां पर है? ये चाइना का है। एक आपसे क्वेश्चन पूछा था कालिखो पुल जो है वो कहाँ के सीएम थे, ओके। तो बेसिकली इनकी डेथ हो गई थी, इन्होंने सुसाइड कर लिया था। वहां पर कुछ ऐसे कॉन्सिक्वेंसेस चल रहे थे उस समय पर गवर्नमेंट में कि राष्ट्रपति शासन भी लगाया गया और उसके बाद फिर से गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के अकॉर्डिंग फिर से गवर्नमेंट वहां पर बनाई गई। तो उसी दौरान इन्होंने कालिखो पुल ने अपनी सुसाइड कर ली थी। तो ये अरुणाचल प्रदेश के सीएम थे। अब एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि as per the Reserve Bank of India annual report, Reserve Bank of India की एनुअल रिपोर्ट के according what is near report gross value added GVA, GVA जो है उसकी आपको वैल्यू बतानी है, ठीक है, 2016-17 के लिए। तो ये 7.6% है। अब ग्रॉस वैल्यू एडेड जीबीए है क्या? ये दोस्तों एक मेजर होता है, measure of the value of goods and services produced in an area, industry और the sector of an economy, ठीक है, इकोनॉमिकल टर्म है, तो आप यहां से इसकी डेफिनेशन नोट डाउन कर सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया था आपसे कि बरमूडा ट्रायंगल जो है वो किस सागर पर है, इन विच ओशियन? तो ये दोस्तों नॉर्थ अटलांटिक ओशियन, ओशियन, यहां पर ये बरमूडा ट्रायंगल है। अब ये है क्या?
देखो बरमूडा ट्रायंगल में बेसिकली क्या है कि यहाँ पर बहुत बड़े-बड़े शिप और एयरक्राफ्ट हैं, वो पता नहीं कहाँ चले गए, इनका आज तक पता नहीं चल पाया। ओके, तो इसकी मिस्ट्री बहुत ज़्यादा है और इसको हम डेविल ट्रायंगल भी कहते हैं, मतलब कि शैतानों का द्वीप भी कहते हैं एक तरह से, ठीक है। डेविल ट्रायंगल के नाम से भी जाना जाता है इसको। ओके, तो यहाँ पर बहुत सारे एयरक्राफ्ट और शिप जो हैं वो अभी तक नहीं पता, डिसअपियर हो गए हैं, ठीक है, उनके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन हमें नहीं मिल पाई। अब एक क्वेश्चन आपसे पूछा था कि एंटवर्प डायमंड बैंक जो है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है। ओके, तो ये दोस्तों बेल्जियम ब्रसेल्स में है। अब एक चीज और आपसे यहाँ पर पूछी गई थी, तो ये जब चीज पूछी गई है तो इसमें थोड़ी सी इसके अंदर डिटेल जान लेते हैं। The Antwerp Diamond Bank is a small 75 year old bank that specialize exclusively, exclusively in serving the diamond and the diamond jewellery sector. Okay, जो भी डायमंड ज्वेलरी सेक्टर है उसके लिए ही ये बैंक बेसिकली बनाया जाता है। It is the second largest, ये दुनिया का सेकेंड लार्जेस्ट डायमंड बैंक है दुनिया के अंदर, after ABN AMRO international diamond and jewellery group के बाद में। ओके, तो अब यहाँ से आपको पहला भी पता चल गया और दूसरा तो यहाँ पर क्वेश्चन में पूछ लिया गया था। एक आपसे क्वेश्चन पूछा था कि E F T P O S, ठीक है, जो electronic fund transfer point of sale machine होती है, आपने देखा होगा जो आप मॉल वगैरह में जाते हैं, आप अपना कार्ड स्वैप कराते हैं मशीन से, ओके, तो वो आपकी पॉइंट ऑफ सेल मशीन होती है। तो उसमें पूछा था ई का क्या मतलब होता है, तो ई का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक, फुल फॉर्म होती है electronic fund transfer at point of sale. हर एक मॉल में, हर एक शॉप पर ये मशीन होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि who is the author of One Indian Girl, One Indian Girl का ऑथर कौन है, तो ये दोस्तों चेतन भगत की बुक थी, तो उसके बारे में एक बुक से क्वेश्चन आपका पूछ लिया गया था। फिर एक आपका माइक्रो फाइनेंस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा था, which bank acquired Grama Vidyalaya micro finance. अब देखो आईडीएफसी बैंक, अब इसको बैंक का दर्जा भी दिया था आरबीआई ने, दो बैंक का द-, दो बैंकों को दिया था बैंक का दर्जा, एक आईडीएफसी ओके और एक बंधन ओके। तो इसने क्या करा है कि अभी ग्रामा विद्यालय जो है माइक्रो फाइनेंस है उसको एक्वायर कर लिया था, तो इसके बारे में न्यूज पूछा गया था। अब देखो basic saving bank deposit account होता है बीएसबीडीए, तो यहाँ पर आप थोड़ा सा सही कर लो, बीएसबीडीए है ये, ठीक है। तो बीएसबीडीए का बेसिक मतलब क्या होता है, इसका मतलब ही यही होता है दोस्तों, फाइनेंशियल इंक्लूजन को बहुत ज्यादा बढ़ावा देना, मतलब वित्तीय समावेश को इंप्रूवमेंट लाना, उसमें बहुत सारे सुधार करना और लोगों को बैंकिंग सर्विसेज से जोड़ना, तो इसीलिए बीएसबीडीए अकाउंट होता है। अब बीएसबीडीए अकाउंट में विड्रॉल और ट्रांसफर लिमिट की बात अगर की जाए तो ये टेन थाउजेंड रुपीज की होती है, बहुत छोटे लोगों के होता है। जैसे कि अगर कोई एक गांव में छोटा सा बिजनेस कर रहे हैं, ओके, तो वो कितना ट्रांजेक्शन करेंगे मंथ में, अब किसी ने छोटा सा पापड़ का बिजनेस किया हुआ है कि पापड़ बनाने हैं और उनको शहर में जाके बेचना है, ओके, तो ये भी हमारा जो है एमएसएमई के अंदर में आता है। और ये जो बिजनेस है ये सारे के सारे BSBDA से कनेक्टेड होते हैं। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था सीआरआर से रिलेटेड कि पर्पस क्या है सीआरआर का, तो आपको पता है कि कंट्रोल मनी सप्लाई आपने देखा होगा। तो सीआरआर क्या है, कैश रिजर्व रेशियो, ओके। जो मॉनेटरी पॉलिसी आप जब कभी भी मैं आपको पढ़ाऊंगा तो उसमें मैं आपको सारी चीजें डिटेल में बताऊंगा दोस्तों बैंकिंग के अंदर, ओके। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो ये क्वेश्चन से आपको एक आइडिया लग सकता है कि आपका RRB का Exam है, तो अभी जो क्वेश्चन पूछे गए इनके आसपास के क्वेश्चंस को आपको करना है। जैसे बैंकिंग के हेडक्वार्टर्स आपको सारे कर लेने हैं, सबमिट से क्वेश्चन पूछा है तो लगभग अगर मैं बताऊं, अगर आपने इन सारे 20-22 क्वेश्चन जो हैं इनके आसपास के क्वेश्चन को आपने बारीकी से कर लिया तो Exam में आप 5 से 10 क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से पकड़ लोगे, ओके। यही मेरा बताने का बेसिक मोटो था आपके लिए। तो इसी तरह से इस चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों और वीडियो को देखते रहें। Thank you, have a good day.